तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं neft and IMPS में क्या अंतर है। आखिर बड़ी बड़ी कंपनियां neft के माध्यम से ही पैसा का ट्रांसफर यहाँ पे क्यों करवाती है। अगर आप एलआईसी के अंदर कोई पॉलिसी लेने जाते हैं ना, तो वहाँ पे सबसे पहले आपको neft मैंडेट करवाया जाएगा, क्योंकि एलआईसी को पैसा रिटर्न देना होगा ना तो neft के माध्यम से ही पैसा देगी। अगर आप किसी कंपनी में काम करते हैं ना एज ए वर्कर या फिर एज अ एम्प्लॉय, तो कंपनी को अगर पेमेंट करना होगा अकाउंट में तो वो neft के माध्यम से ही आपको पैसा डालती है। और हम लोगों को पैसा ट्रांसफ़र करना होता है ना, तो हम लोग डायरेक्ट करते हैं। IMPS के थ्रू हम लोग पैसा का लेन देन करते हैं, क्योंकि वहाँ पे इंस्टेंट सेटलमेंट हो जाता है, तुरंत पैसा सेकंड में वहाँ पे हो जाता है। लेकिन यहीं पे neft में ऐसा नहीं होता है। neft में यहाँ पे 30 मिनट कम से कम लग जाता है, क्योंकि यहाँ पे बैच ही चलता है। तो आखिर यहाँ पे 30 मिनट का समय यहाँ पे neft में क्यों लगता है, बहुत ही सटीक आपको एग्जाम्पल देने वाला हूँ, बिल्कुल ही रियल स्टोरी आपको। मान लीजिए आपके पास एसबीआई का एक बैंक अकाउंट है, ठीक है। मान लीजिए आपको एसबीआई बैंक के थ्रू आपको पैसा भेजना है एक्सिस बैंक में, तो एसबीआई बैंक के थ्रू आप एक्सिस बैंक में पैसा भेजने वाले हैं, लेकिन एक्सिस बैंक का जो डाटा है वो एसबीआई के पास नहीं है और एसबीआई का जो डाटा है वो एक्सिस बैंक के पास नहीं है। डाटा बोले तो जब भी आप पैसा भेज रहे हैं ना, तो गाइस यहाँ पे आपको अकाउंट होल्डर नेम चाहिए होता है और यहाँ पे अकाउंट नंबर चाहिए होता है और आईएफएससी कोड होना चाहिए होता है। जैसे ही आईएफएससी कोड डालते हैं, ब्रांच का नाम यहाँ पे शो कर देता है, लेकिन अकाउंट नंबर डालते हैं तो डायरेक्ट आपका नाम यहाँ पे शो नहीं करता है। जैसे कि मान लीजिए आप एसबीआई बैंक के थ्रू आप इंटरनेट बैंकिंग या फिर बैंक जाके ही आप एक्सिस बैंक में पैसा भेजने वाले हैं, तो एक्सिस बैंक का अगर आप अकाउंट नंबर उठाएंगे ना तो डायरेक्ट उसका अकाउंट होल्डर नेम यहाँ पे शो नहीं करेगा। ध्यान से देखिएगा, मान लीजिए मेरे पास एक एसबीआई बैंक है, मान लीजिए मैं एसबीआई बैंक के थ्रू इंटरनेट बैंकिंग या फिर ब्रांच के थ्रू मैं यहाँ पे एक्सिस बैंक में पैसा मेरे को डलवाना है, तो मैं neft करूँगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा, IMPS करूँगा तो कम बेटर रहेगा। अभी ये इसमें क्या है, यहाँ यहाँ पे देखिएगा मेरा एक दोस्त है, एक कंपनी में काम करता है डाटा एंट्री का। बिल्कुल ही एक रियल स्टोरी बताने वाला हूँ, ये देखते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा कि neft एंड IMPS में क्या अंतर होता है। मेरा एक दोस्त है, वो डाटा एंट्री का काम करता है एक कंपनी में, उस कंपनी में काम करता है डाटा एंट्री का जिस कंपनी में बहुत सारे वर्कर है, ठीक है, बहुत सारे वर्कर काम करते हैं, जैसे कि लोहा लाइन का इस तरीके का उसमें काम करते हैं। मेरा दोस्त का काम है डाटा एंट्री का काम, कंप्यूटर पर बैठ के यहाँ पे डाटा शीट निकालता है, ठीक है। तो उसकी कंपनी में पचास नए आदमी आते हैं मेरे दोस्त की कंपनी में, work as a worker worker काम करने के लिए पचास नए आदमी आते हैं, काम करते हैं, ठीक है। वो लोग अब उनका पेमेंट के बारे आता है ना, तो वो लोग क्या करते हैं, अपना अकाउंट नंबर आईएफएससी कोड यहाँ पे देते हैं अपने सुपरवाइजर को। सुपरवाइजर क्या करता है, direct account number IFSC code यहाँ पे डायरेक्ट इसके पास लेके आता है, मेरे दोस्त के पास जो डाटा एंट्री काम करता है। अब वो क्या करेगा, बिल्कुल ही साफ सुथरा एक डाटा एंट्री यहाँ पे डाटा शीट निकालेगा, उसका नाम रहेगा, अकाउंट होल्डर नाम रहेगा, उसका अकाउंट नंबर रहेगा, आईएफएससी कोड रहेगा, कितना पेमेंट हुआ वो रहेगा। वो एक चार्ट निकालेगा पचास आदमी का। वो अब क्या करेगा, डायरेक्ट कंपनी के पास भेजेगा, जिस भी कंपनी में वो लोग वर्कर लोग काम करते हैं।
अब वो कंपनी क्या करेगा, डायरेक्ट यहाँ पे IMPS नहीं करेगा, क्योंकि IMPS में उसका जोखिम है, रिस्क है। मान लो पचास आदमी का अकाउंट नंबर IFSC कोड यहाँ पे मैच तो नहीं करवाएगा, तो वो क्या करेगा, डायरेक्ट वो क्या करेगा, neft के थ्रू पैसा भेजेगा। क्योंकि neft में उसका फ़ायदा ये है गाइस, क्योंकि आरबीआई के यहाँ पे निगरानी में पैसा का लेन देन होता है, आरबीआई के सिक्योरिटी में पैसा का लेन देन होता है। यहाँ पे आरबीआई के यहाँ पे अगर सिक्योरिटी में होता है तो हैक होने का या फिर पैसा कहीं और जाने का चांसेज नहीं होता है। जो भी अकाउंट नंबर और अकाउंट होल्डर नेम आप देंगे, IFSC कोड देंगे, उसी अकाउंट में पैसा जाएगा। वो अन्यथा जो पेमेंट है, जो पैसा है, वो रिवर्स आ जाता है उस कंपनी में, जो भी कंपनी पैसा दे रही है अपने एम्प्लॉय को, अपने वर्कर को। तो यहाँ आप देखिए क्या हुआ था उस दिन, पचास नए आदमी आए थे, उसने क्या किया था, अकाउंट नंबर IFSC कोड एक डाटा सेट निकाल के यहाँ पे कंपनी को दे दिया था। कंपनी ने पचास आदमी को पैसा डाल दिया, लेकिन उसमें से पाँच आदमी का पैसा नहीं गया। अब वो पाँच आदमी का जो पैसा नहीं गया ना, तो वहाँ पे चेक मार्क किया गया। वो डायरेक्ट वो जो डाटा शीट है वो निकल के डायरेक्ट कंपनी में, कंपनी से डायरेक्ट वो जहाँ पे काम हो रहा है वहाँ पे आया, इस बंदे के पास आया, मेरे दोस्त के पास आया। अब उसने क्या किया, वो मैच कराया। तो जो लोग भी, जो व्यक्ति भी उसको अकाउंट नंबर IFSC कोड दिए थे, उन्होंने एक अकाउंट नंबर गलत दिया था, किसी ने अकाउंट नंबर मिसिंग हुआ था, किसी का अकाउंट होल्डर नेम में ही एक नाम इधर उधर हो गया था, इसकी वजह से यहाँ पे neft में पैसा नहीं गया। अगर वहीं पे IMPS हुआ होता ना गाइस, तो यहाँ पे जो पैसा है वो चला गया होता, क्योंकि IMPS में तुरंत पैसा जाना होता है तो उसमें प्रोसेसिंग जो होता है वो सिक्योरिटी उतना नहीं मिल पाता है। अब यहाँ पे वहाँ neft के माध्यम से पैसा क्यों नहीं गया, IMPS में क्यों चला जाता है? यहाँ पे देखिएगा, neft के माध्यम से पैसा जाता है तो उसमें होता क्या है, अब कि यहाँ पे जो आरबीआई है वो सभी बैंक का यहाँ पे बाप है, आरबीआई सभी बैंक का मालिक है, तो उसके पास सबका डाटा है, उसके पास सबका डाटा है। कंपनी का जो अकाउंट है वो एसबीआई बैंक में है, वो क्या करता है, किसी एक्सिस बैंक के पास पैसा भेजता है, किसी पीएनबी बैंक में पैसा डालता है, तो किसी बड़ौदा बैंक में पैसा डालता है, अलग अलग बैंकों में पैसा डालता है। और यहाँ पे जो कंपनी के पास जो एसबीआई बैंक ही केवल है, लेकिन एसबीआई बैंक में अगर एक्सिस बैंक का अकाउंट में डाला जाएगा ना, तो उसका अकाउंट होल्डर नेम शो नहीं करेगा, क्योंकि एसबीआई बैंक के पास एक्सिस बैंक का, बड़ौदा बैंक का या फिर पीएनबी बैंक का डाटा नहीं है, उसके पास डाटा शेयर नहीं करता है कोई भी बैंक, ठीक है, तो उसके पास वो नहीं है, लेकिन वहीं आरबीआई के पास है। तो यहाँ पे बैचेज चलता है, बैचेज चलता है तो वो आरबीआई जो है ना, वो हमेशा अपना सिक्योरिटी को ऑन करके नहीं रखता, मतलब चालू करके नहीं रखता है। वो क्या करता है, कुछ समय के लिए यहाँ पे अपना सिक्योरिटी जो हाई सिक्योरिटी जो है वो यहाँ पे मैचेज कराता है, इसमें उसी में तीस मिनट का समय लग जाता है गाइज, ठीक है। पहले एक घंटा का था, अब यहाँ पे आधा घंटा हो गया है। जो भी डाटा यहाँ पे कलेक्ट हुआ, जो भी यहाँ पे पेमेंट यहाँ पे कलेक्ट हुआ होता है, वो डायरेक्ट आधा घंटे के अंदर उसके सिस्टम से मैच करता है, अकाउंट में IFSC कोड मिलान होता है, उसके बाद पैसा का लेन देन होता है, पैसा उसके अकाउंट में जाता है। एज वहाँ पे सिक्योरिटी भी गाइज है, कहीं भी हैक होने के चांसेज नहीं है। अगर आप neft करवाते हैं, आरबीआई की निगरानी में आप पैसा का लेन देन करवाते हैं तो हैक होने का चांसेज ही नहीं है। अदर बैंक का डाटा इसके पास नहीं है, किसी और बैंक का डाटा किसी और बैंक के पास नहीं है, लेकिन वहीं आरबीआई के पास है। तो अगर आप IMPS करते हैं तो यहाँ पे जो है सिक्योरिटी आरबीआई के अनुसार नहीं मिल पाता है। वो हमेशा यहाँ पे अपना सिक्योरिटी को ऑन करके मैचेज, डाटा मैचेज कराने के लिए यहाँ पे एग्री नहीं होता है। तो अगर आप IMPS के थ्रू अगर आप अकाउंट होल्डर नेम और यहाँ पे अकाउंट नंबर अगर आप डिफरेंट डालते हैं ना तो पैसा का लेन देन हो जाएगा। तो घुमा फिरा के बात करें तो neft एक बिल्कुल ही सिक्योर यहाँ पे मेथड है। IMPS भी सिक्योर है, लेकिन IMPS में आपको जोखिम लेना होता है, ठीक है। तो neft करते हैं तो पैसा जो भी अकाउंट में डाले हैं, जो भी यहाँ पे अकाउंट होल्डर नेम और जो भी अकाउंट में डाले हैं उसी के अकाउंट में जाएगा, अन्यथा पैसा जो है रिटर्न आ जाएगा उस सेंडर के अकाउंट में। तो आई होप कि आपको वीडियो का पसंद आएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए जय हिंद, जय भारत।